नमस्कार दोस्तों, आज की इस क्लास में हम लोग त्रिकोणमितीय सूत्र के बारे में पढ़ेंगे। आप लोगों को पता है कि trignometry में हमारे पास में कुछ सूत्र, कुछ फॉर्मूले होते हैं और ये सारे के सारे फॉर्मूले उन्हीं छः के छः जो हमारे पास में ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हैं, sine, cos, tan, cosec, sec और कोट के बनते हैं। देखो, अगर आप ध्यान से देख रहे हो तो आपको बोर्ड के ऊपर मोटा मोटी चौदह सूत्र लिखवा रखे हैं। अगर मैं इनको इंडिविजुअल काउंट करूं, जैसे ये पंद्रह, ये सोलह, ये सत्रह, ये अठारह और ये उन्नीस और ये बीस। आप लोग कभी भी अगर त्रिकोणमिति की क्लास ले रहे हो, किसी भी टीचर से ले रहे हो, कोई ऑफलाइन कोचिंग में, ऑनलाइन कोचिंग में, तो प्यारे दोस्तों आपको ये सारे फॉर्मूले वगैरह याद होंगे ना, तो उस क्लास में थोड़े मज़े भी आएंगे और चीज़ें सीखने के लिए आसान भी होंगे। और मेरी छोटी छोटी वीडियो हैं दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट की, आप लोग इनको शेयर भी करें और आप लोग इनको देखें भी कि आप लोगों की अच्छे से समझ में आ रही हैं क्या। आज मैं आप लोगों के सारे के सारे फॉर्मूले निकालना सिखाऊंगा कि हम लोग इन फॉर्मूलों को कैसे निकाल सकते हैं। तो आप लोग ध्यान से देखिए, जैसे मैंने लिख रखा है कि साइन थीटा बराबर वन अपॉन कोसेक थीटा। दोस्तों मैं अभी आप लोगों को एक तरीका तो दूसरा सिखाने वाला हूं कि किस प्रकार से हम इनको याद करेंगे। एक देखिए, कल वाली चीज़ थोड़ा ध्यान से देखना। मैंने कल आप लोगों को क्या सिखाया था कि sine, cos, tan, cosec, sec और कोट। उम्मीद करता हूं ये सब पता आप लोगों को, क्योंकि मैंने आप लोगों को त्रिकोणमिति की टेबल सिखाई थी, है ना। और एक बार रिवीजन कर लिया करो भाई कि जीरो डिग्री का मतलब जीरो वन जीरो, तीस डिग्री का मतलब क्या होता है एक बटा दो, फिर अंडररूट तीन बटा दो, और फिर होता है एक बटा अंडररूट में तीन। पैंतालीस डिग्री का मतलब एक बटा अंडररूट दो, फिर एक बटा अंडररूट दो, फिर एक, है ना। साठ डिग्री का मतलब अंडररूट तीन बटा दो था, फिर एक बटा दो था, और फिर था अंडररूट तीन। और नब्बे डिग्री का मतलब मैंने बोला था वन जीरो एट, और एट में किसको बोल रहा था, अनंत को, यानी अपरिभाषित को। अब दोस्तों मैंने बताया था कि साइन थीटा का ठीक उल्टा कोसेक थीटा होता है। देखिए मैंने क्या बोला, साइन कोस टेन कोसेक। तो साइन और कोसेक एक दूसरे के क्या हैं, अपोजिट होते हैं। कोसेक तो होता है साइन का अपोजिट, मतलब साइन को पलटोगे तो कोसेक का माना जाएगा और कोसेक को पलटोगे तो साइन का माना जाएगा। यानी दोनों ही फॉर्मूले आसान है कि साइन थीटा किसके बराबर है। तो दोस्तों साइन थीटा वाला फॉर्मूले के सामने कौन सा फॉर्मूला है, ये कोसेक वाला। तो साइन थीटा बराबर कोसेक थीटा और कोसेक थीटा बराबर वन अपॉन साइन थीटा, है ना, कि एक दूसरे के रिवर्स होते हैं, अपोजिट होते हैं। फिर प्यारे दोस्तों कोस थीटा की बात कर रहा हूं तो, तो ये कोस थीटा और ये सेक थीटा, कोस थीटा बराबर वन अपॉन सेक थीटा और सेक थीटा बराबर वन अपॉन में कोसेक थीटा। फिर टेन थीटा पर आते हैं कि टेन थीटा बराबर होता है वन अपॉन में कोट थीटा और कोट थीटा बराबर होता है वन अपॉन में टेन थीटा। उम्मीद करता हूं कि ये तो हम लोगों को पूर्वे से ही पता चल गए छह के छह फॉर्मूले। फिर भी चलो आप लोगों की सहूलियत के लिए मैं आप लोगों को ये सारे के सारे फॉर्मूले निकालने का एक अच्छा और बेहतर तरीका सिखाता हूँ। देखिएगा थोड़ा ध्यान से मैं क्या करने वाला हूँ। आप लोग एक इस प्रकार से हेक्सागन बनाओगे। सबसे पहले क्या बनाओगे कि हेक्सागन। हेक्सागन का मतलब होता है जिसमें दोस्तों छह बिंदु हो, जैसे एक, ये हो गया दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच और ये हो गया छः। बस ये छह किनारे होने चाहिए। उम्मीद करता हूँ इतना बना लोगे। उसके बाद में दोस्तों ये जो डायगोनल है, विकिरण है, इनको आपस में मिला देना, कुछ इस प्रकार से आपस में मिला देना। और यहाँ दोस्तों इन सबको मिटा के बीच में लिख देना एक, यहाँ बीच में एक लिख देना, क्योंकि अभी मैं फॉर्मूले बनाने सिखाऊंगा आप लोगों को, तो ये सारे बहुत काम आने वाले हैं आपके। आप यहाँ पर बीच में क्या लिख देना, वन लिख देना, कि यहाँ आपने लिख दिया वन। उसके बाद में देखिए क्या लिखने वाले हो, आपको त्रिकोणमिति की टेबल पता है, वैसे ही यहाँ दोस्तों लिख देना साइन और यहाँ लिख देना कोस, यहाँ लिख देना साइन और यहाँ लिख देना कोस। अब दोस्तों साइन का ठीक अपोजिट, तो देखिए साइन का कौन था, कोसेक, तो साइन के ठीक सामने इधर विकीर्णता सामने यहां किसको लिखोगे आप लोग, कोसेक को। और कोस के ठीक विकीर्णता है उसका जस्ट उल्टा, तो कोस का जस्ट उल्टा कौन होता है, सेक, तो यहां लिखोगे सेक को। और यहां दोस्तों लिखोगे आप लोग टेन को, और यहां आप लोग लिखने वाले हो कोट को। अब देखिए यहां से फॉर्मूले कैसे बनेंगे। पहला फॉर्मूला है साइन थीटा बराबर वन अपॉन कोसेक थीटा। तो देखिए साइन थीटा बराबर वन अपॉन कोसेक थीटा। फिर कोसेक थीटा कैसे आएगा कि कोसेक थीटा बराबर वन अपॉन साइन थीटा। तो फॉर्मूले हो गए। कोस थीटा कि कोस थीटा बराबर वन अपॉन सेक थीटा, और सेक थीटा निकालने के लिए बोलूंगा तो सेक थीटा बराबर वन अपॉन कोस थीटा। अब समझदार बच्चे बन चुके हो, तो टेन थीटा के लिए क्या बोलोगी, टेन थीटा बराबर वन अपॉन कोट थीटा। और दोस्तों कोट थीटा के लिए क्या बोलोगे, कोट थीटा बराबर वन अपॉन टेन थीटा। तो आपने क्या देखा, ये छह के छह फॉर्मूले मैंने दो तरीके से सिखा दिए भाई, और उम्मीद करता हूं आप लोग जब कभी कॉपी में लिखने का प्रयास करोगे तो आप लोग आसानी से लिख दोगे। अब आता हूं मैं कि sine theta into cosec theta बराबर एक, तो इसका क्या मतलब है। देखिए इसके भी दो तरीके हैं दोस्तों। कोसेक थीटा इधर बट्टा में है, अगर आप पक्षांतरण करोगे तो उधर गुना में जाएगा, तो मैं बोलूंगा साइन थीटा गुना कोसेक थीटा बराबर किसके, एक के। उसी प्रकार यहाँ साइन थीटा है बटा में, उधर जाएगा तो कोसेक थीटा गुना साइन थीटा बराबर एक, बात तो वही है। या फिर दोस्तों यहाँ क्या बोलोगे कि सर ये जो साइन थीटा है और ये कोसेक थीटा है, इन दोनों की गुणा किसके बराबर आएगी, एक के। ये जो कोस थीटा है और ये जो सेक थीटा है, इन दोनों की गुणा भी किसके बराबर आएगी, एक के। और ये जो टेन थीटा है और ये कोट थीटा है, इनकी गुणा भी किसके बराबर आएगी, एक के। मतलब इसमें क्या है कि विकिरण जो सामने है ना वो इंपॉर्टेंस है कि साइन थीटा बराबर किसके है, तो वन अपॉन कोसेक के, और इन दोनों की गुणा किसके बराबर, तो एक के बराबर, इन दोनों की गुणा एक के बराबर, इन दोनों की गुणा एक के बराबर। तो प्यारे दोस्तों मैंने आप लोगों को नौ फॉर्मूले आसानी से याद करवा दिए है ना।
एक बार दस और ग्यारह को होल्ड रखना भी, दस और ग्यारह का नंबर आएगा मैं तब दोबारा बताऊंगा। एक बार आप सीधा बारह, तेरह और चौदह पर आइए। दोस्तों बारह, तेरह और चौदह वाला फॉर्मूला कैसे याद करोगे? देखिए ये मेन फॉर्मूला है, मुख्य फॉर्मूला है, और बाकी दो तो ये ड्राइव हुए हैं इसी से ही, ये इससे निकला है और ये भी इससे निकला है। कैसे? पक्षांतरण करके निकाले हम लोगों ने कि एक निकाला ये वाला फॉर्मूला और दूसरा निकाला ये वाला फॉर्मूला। फिर उसी प्रकार प्यारे दोस्तों ये भी मुख्य फॉर्मूला है, ये भी कैसा फॉर्मूला है? मुख्य है। बाकी ये दो तो क्या हुए हैं, ये दोनों ही इसी से ड्राइव हुए हैं। और उसी प्रकार ये कैसा फॉर्मूला है, ये मुख्य फॉर्मूला है, बाकी ये दोनों ही इससे ड्राइव हुए हैं। तो मोटा मोटी नौ फॉर्मूले हैं और यही इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं पूरी त्रिकोणमिति के लिए। तो आप इनको कैसे देखोगे? देखिए दोस्तों, मैंने कहा आप लोग सबसे पहले साइन पढ़ते हो तो साइन से शुरुआत करो। देखिए साइन से चलो आप मेरे साथ, जब आप साइन से मेरे साथ चलोगे तो आप लोगों को सीधा सीधा चलना है, तो आप कहाँ जाओगे? कोस के ऊपर। तो मैंने कहा साइन प्लस कोस, बशर्ते सबके सर पे दो दो हो, मतलब साइन स्क्वायर थीटा, मैंने क्या कहा साइन स्क्वायर थीटा, फिर उधर गए तो प्लस कोस स्क्वायर थीटा। अब दोस्तों एक की तरफ रवानगी ले लो जहां एक है, तो जब एक की तरफ रवानगी ली तो मैं इधर आया, तो sine square theta plus cos square theta बराबर किसके? एक के। तो sine square theta plus cos square theta किसके बराबर आएगा? एक के बराबर आएगा। ठीक उसी प्रकार प्यारे दोस्तों टेन थीटा दे रखा है, तो जब टेन थीटा से आप लोग जाओगे तो मैंने कहा पहले काम है सीधा जाना, और जब सीधे जाओगे तो टेन थीटा प्लस में कितना? वन। देखिए पहले इस वाले बिंदु से गई, अब मैं इस वाले बिंदु से जा रहा हूं, तो टेन थीटा प्लस में कितना? वन बराबर किसके दोस्तों? सेक्स स्क्वायर थीटा के। भाई ऐसे तो जा रहे हो आप लोग, है ना। तो यहाँ tan square theta plus one बराबर किसके? सेक्स स्क्वायर थीटा की। तो यहाँ ध्यान से देखना, ये वाला फॉर्मूला बनेगा हमारे पास में कि tan square theta plus one बराबर किसके? सेक्स स्क्वायर थीटा के। फिर प्यारे दोस्तों मैंने आप लोगों से कहा कोट स्क्वायर थीटा, तो ये कोट स्क्वायर थीटा हो गया। पहले सीधे सीधे चलो, और जब सीधे सीधे चले तो आप पहुंचे एक के पास में, तो cot square theta plus one, और फिर प्यारे दोस्तों नीचे की तरफ चलोगे तो कौन आएगा? कोसेक स्क्वायर थीटा। तो मतलब है cot square theta plus one बराबर किसके? कोसेक स्क्वायर थीटा के। बाकी सब आप लोगों को पक्षांतरण से मिले हैं। मैं फिर बोल रहा हूं, थोड़ा ध्यान से देखना कि sine square theta plus cos square theta बराबर किसके? वन के। Tan square theta plus one बराबर किसके? सेक्स स्क्वायर थीटा के। Cot square theta plus one किसके बराबर है? कोसेक स्क्वायर थीटा के। आप लोग चाहो तो ऐसा बोल देना कि सर मेन जो फॉर्मूला है वो ये वाला। देखिए मेन फॉर्मूला तो है रियल में ये वाला ही, लेकिन हम लोगों ने जो ड्राइव किया है फॉर्मूला वो ये वाला फॉर्मूला ड्राइव किया है, मतलब ये वाला फॉर्मूला हमने ड्राइव किया है। और यहाँ जो हमने ड्राइव किया वो कौन सा फॉर्मूला ड्राइव किया है भाई? अगर मैं आप लोगों से बोल रहा हूँ तो ये फॉर्मूला हम लोगों ने इस फिगर से फाइंड आउट किया है, है ना। बाकी पक्षांतरण क्यों बोल रहा हूँ, देखिए मैंने कहा साइन स्क्वायर थीटा किसके बराबर, अगर इस कोस स्क्वायर थीटा को उधर लेके जाऊंगा तो माइनस का नहीं हो जाएगा क्या?
उसी प्रकार प्यारे दोस्तों कोस स्क्वायर थीटा किसके बराबर, तो साइन स्क्वायर थीटा को उधर लेके जाऊंगा पक्षांतरण तो माइनस का हो जाएगा। यहां बोलूंगा कि कोसेक स्क्वायर थीटा, अगर दोस्तों मैं कोट स्क्वायर थीटा को इधर लेके आऊंगा तो माइनस कोट स्क्वायर थीटा और एक इधर रह जाएगा, या फिर कोट स्क्वायर थीटा बोलूंगा तो प्लस वन उधर जाके माइनस का वन हो जाएगा। यही तरीका यहाँ है कि सेक्स स्क्वायर थीटा बराबर ये तो आ गया था, अगर मैं sec square theta minus tan square theta करूंगा तो किसके बराबर, वन के। अगर दोस्तों मैं टेन स्क्वायर थीटा की वैल्यू चाहिए तो प्लस वन को उधर जाके करूंगा तो ये हो जाएगा माइनस का वन। और आप लोग है ना फॉर्मूले याद करने हैं तो समझदार बच्चों की तरह आप लोग वैसे भी याद कर सकते हो दोस्तों कि मैं क्या बोल रहा हूं कि पहले दो साइन और कोस आए थे तो इन दोनों का योग होगा एक के बराबर, बशर्ते दोनों के सर पे कितना हो, एक। कितना हो दोस्तों, दोनों के सर पे एक हो। फिर देखिएगा मैंने बात करी कोसेक और कोट की, तो दोस्तों यहां पर आप लोग ध्यान से देखोगे तो कोसेक में लेटर थोड़ी ज्यादा है, एक दो तीन चार पांच, और कोट में लेटर कम है। बाकी दोनों की शुरुआत सी ओ सी ओ से हो रही है। आप ऐसे करके एक इमेज बना सकते हो माइंड में अगर याद करना है तो। लेकिन यहां दोस्तों योग है और यहां इन दोनों में अंतर आएगा। क्या आएगा दोस्तों, अंतर। तो cosec square theta minus cot square theta बराबर किसके, एक के। और बड़ी संख्या में से छोटी घटा रहे हो मतलब कोसेक स्क्वायर थीटा बड़ा है, उसमें से कोट स्क्वायर थीटा घटाया तो वन आया। अब बड़ी वैल्यू निकालेंगे तो one plus cot square theta हो जाएगा, और कोट स्क्वायर थीटा चाहिए तो कोसेक स्क्वायर थीटा में से वन माइनस कर देंगे। एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार आप लोग कॉपी में बनाओगे तो आप लोगों को ये सारी चीजें आसानी से याद हो जाएंगी। तो दोस्तों ये हमारे पास में बीस फॉर्मूले होते हैं। तो मैंने आप लोगों को कितने फॉर्मूले पढ़ा दिए, ये बारह नंबर भी पढ़ा दिया, ये तेरह भी पढ़ा दिया और ये चौदह भी पढ़ा दिया। आप कॉपी में खुद बनाने का प्रयास करना, पहले ये टेबल बना लेना, और ये वाले फॉर्मूले तो वैसे ही याद होने चाहिए। अब ये जो दस नंबर और ग्यारह नंबर है ये भी इंपॉर्टेंट है। मैं चाहूँ तो आप लोगों को बीस से ज़्यादा फॉर्मूले करवा सकता हूँ। कैसे, थोड़ा देखिएगा। ये देखिए मैंने दस नंबर और ग्यारह नंबर को क्यों छोड़ा था कि ये जो हेक्सागन मैंने बनाया है ना, इसमें और भी बहुत सारे फॉर्मूले बनते हैं दस और ग्यारह की तरह। जैसे दोस्तों मैंने कहा टेन थीटा किसके बराबर है, तो मैं अगर टेन थीटा बोल रहा हूं तो यहां पर है टेन थीटा किसके बराबर होगा, टेन थीटा किसके बराबर होगा। तो टेन थीटा के बाद में अगर हम लोग राइट हैंड साइड की तरफ चलते हैं तो उसके बाद में साइन और फिर कोस आएगा। तो दोस्तों मैं बोलूंगा कि टेन थीटा किसके बराबर है, साइन थीटा बटा में कोस थीटा के बराबर है। फिर मैं बोलूंगा साइन थीटा किसके बराबर है, तो दोस्तों साइन थीटा किसके बराबर हो जाएगा, तो साइन के बाद में कोस आ रहा है फिर कोट आ रहा है, तो साइन थीटा बराबर हो जाएगा कोस थीटा बटा में कोट थीटा, है ना। और फिर मैं आप लोगों से बोलूंगा कि कोस थीटा किसके बराबर है, तो कोस थीटा के बाद में कौन आ रहा है, कोट, और कोट के बाद में कौन आ रहा है, कोसेक। तो कोस थीटा बराबर है कोट थीटा बटा में कोसेक थीटा। अब आप समझदार बच्चे बन चुके हो, अगर मैं आप लोगों से बोल दूं कि कोट थीटा का मान कितना, तो प्यारे दोस्तों कोट थीटा का मान हो जाएगा कोसेक थीटा बटा में सेक थीटा। ये ऐसे करके आप लोग देख रहे होगे सर छह फॉर्मूले तो बन जाएंगे ये। और ठीक उसी प्रकार दोस्तों जरूरी नहीं कि हम लोग इसी साइड में जाएं, आप इस साइड में जाओगे तो भी टेन थीटा का मान आएगा। कि आप लोग एक टर्म को पकड़िए, किसी भी एक टर्म को पकड़िए, उसके दोनों साइड में जो दो आगे वाले आने वाली टर्म है ना, उनके वो जो बट्टा में आएंगी वही ये हो जाता है। जैसे टेन थीटा साइन बटा कोस के बराबर भी है और टेन थीटा सेक बटा कोसेक के बराबर भी है। और ऐसी कोई यूनिट हो, जैसे कोसेक पकड़ लिया आपने तो कोसेक से इधर जाओगे तो कोट बटा कोस आएगा और कोसेक से इधर आओगे तो सेक बटा टेन आएगा। अब इतने सारे याद करना हमारे लिए इंपॉसिबल है, इसीलिए मैंने जो इंपॉर्टेंट दो हैं वो लिखे हैं। जैसे मैं टेन से अगर मैं इस साइड में जा रहा हूं तो साइन बटा कोस है, और कोट से दोस्तों मैं दो वैल्यू निकाल सकता हूं, इधर भी और इधर भी। अब मेरे को सिर्फ ये वाली वैल्यू याद करनी है कि कोट थीटा बराबर कोस बटा में साइन, तो कोस बटा में साइन। मैं ये बिल्कुल नहीं बोल रहा हूं कि भाई आप लोग ये फॉर्मूले वगैरह बना लेना, नहीं, ये मूर्खता होती है। आपको ये फॉर्मूले याद होने चाहिए, आपको कॉन्फिडेंस आएगा अगर आपको ये फॉर्मूले याद हैं तो। आप इन फॉर्मूलों को एक बार दो बार तो टेबल से बनाइए और फिर दिमाग में कोई ऐसी छवि बना लीजिए, अच्छा कोसेक में लेटर ज़्यादा है तो इसमें से माइनस करूंगा कोट का, है ना, कुछ इस प्रकार की दिमाग में इमेज बनाइए और जब इमेज बना लोगे एक बार तो आपको फॉर्मूले याद हो जाएंगे और फिर आपको देखना आप लोग को त्रिकोणमिति कितनी आसान लगती है। आप लोग जब किसी बुक से पढ़ोगे, कैसे भी पढ़ोगे तो आप लोगों की सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। तो प्यारे दोस्तों ये 20, 22 या 25 जितने भी फॉर्मूले बन रहे हैं इनको याद रखो। ये 10 और 11 नंबर याद करने हैं, बाकी ये सब याद नहीं करने। कभी इनकी आवश्यकता पड़ गई तो आप लोग तुरंत इनको लिख सकते हो, जैसे यहाँ कोसेक यहाँ सेक टेन आएगा। तो एक बच्चा है जो थोड़ा बहुत भी समझदार बच्चा है वो इन सब की अगर बाई चांस कभी आवश्यकता पड़ गई तो वो बना सकता है। किसी एग्जाम में अगर यही पूछ लिया, आप एक बार सोच के देखिए, मान लो कि किसी भी एग्जाम में आप लोगों से सिर्फ ये पूछ लिया कि cot theta divide by cosec theta बराबर क्या, ये मान लीजिए मैंने क्वेश्चन पूछा है और फिर दोस्तों मैंने ए ऑप्शन दे दिया आप लोगों को कि साइन थीटा के बराबर है, बी ऑप्शन दे दिया मैंने आप लोगों को कोस थीटा के बराबर है, सी ऑप्शन दे दिया मैंने आप लोगों को टेन थीटा के बराबर है और डी ऑप्शन दे दिया मैंने आप लोगों को कोट थीटा के बराबर है, या फिर एक और कौन सा रह गया हमारे पास में, साइन हो गया, कोस हो गया, टेन, कोट, अच्छा एक सेक थीटा हो गया। अब मैंने आप लोगों से ये पूछ लिया कि cot theta divide by cosec theta तो ये किसके बराबर है। तो दोस्तों अगर आप लोग कोट थीटा और कोसेक थीटा की बात कर रहे हो तो मैंने आपको क्या समझाया अभी अभी, देखिए कोट थीटा बटा में कोसेक थीटा, भाई यही तो है, इसी के बारे में तो पूछा है मैंने। तो कोट थीटा बटा में कोसेक थीटा किसके बराबर, कोस थीटा के। या तो आप लोग चाहे बैठे रहना, अगर आप लोगों को थोड़ा बहुत ये पता है तो आप लोग इसको टिक करके आगे निकल जाना।
दूसरी बात देखिए, मैं मेरे ऑफलाइन वाले बच्चों की बात कर रहा हूँ। मैंने कल वाले वीडियो में कुछ क्वेश्चन दिए थे, मुश्किल से तीन चार बच्चों का जवाब आया है। आप लोग इन वीडियो को हल्के में मत लो भाई, अगर आपको सिलेक्शन चाहिए, पढ़ना ही है, तो फिर आप लोग मैथ में आपको शार्प होना पड़ेगा। विदाउट मैथ आजकल किसी भी एग्जाम में सिलेक्शन नहीं है। मैथ वो चीज़ है जो आप लोगों का गैप बनाती है स्टूडेंट्स के साथ में, है ना। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों की सारी चीज़ें समझ में आएंगी। आप लोग एक बार, दो बार, तीन बार घर जाके करोगे, आप लोगों के टेबल मैंने देखो सबसे पहले दिन मैंने आपको क्या याद करवाया दोस्तों, आप लोग खुद सोच के देखना अपनी ईमानदारी से कि क्या आप लोगों को जीरो, तीस, पैंतालीस, साठ और नब्बे के मान अब आपको उंगलियों पे याद नहीं हो गई। पहले बच्चे डरते थे कि सर जीरो, तीस, पैंतालीस, साठ और नब्बे का मान याद नहीं है, टेबल कैसे बनाए, कितना टाइम लगेगा, ये वो। अरे भाई कम से कम अब आप मैं आप लोगों से पूछ रहा हूँ, जैसे मैंने आप लोगों से बोला सेक साठ का मान बताओ, तो प्यारे दोस्तों ये वाला पूर्वा सेक का है और साठ डिग्री की शुरुआत होती है अंडर तीन बटा दो, फिर एक बटा दो से, तो एक बटा दो का उल्टा दो बटा एक यानी दो। देखिए कितनी आसान बना दी मैंने आप लोगों के लिए सारणी। कल वाले क्लास में मैंने आप लोगों से और एंगल निकालने के लिए बोला तो वो भी आप लोगों ने निकाल दिए। आज की क्लास में हम लोगों ने ये बीस फॉर्मूले लिखे हैं। कल की क्लास में मैं आप लोगों को त्रिकोणमिति के अनुपात बताने, सॉरी त्रिकोणमिति के रेशियो बताने वाला हूं कि पंडित बजरी प्रसाद हर हर बोले या फिर लाल बटे कक्का, वो क्या होता है। उसके बाद में आप ये मान के चलो कि आपका बेस इतना मजबूत हो जाता है त्रिकोणमिति में कि आप आगे चल के जब भी कभी पढ़ोगे तो आपको चीज़ें समझ में अच्छे से आएंगी। इसलिए हल्के में मतलब पढ़ो भाई, फायदा उठाओ इस चीज़ का।